दोस्तों, मैंने एक शूज़ ऑर्डर किया था अपनी हाइकिंग और ट्रैकिंग के लिए, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी इसके बारे में जानकारी दे दूं कि ये शूज़ कैसे हैं, क्योंकि इन शूज़ों की जानकारी मुझे इंटरनेट में, यूट्यूब में नहीं मिल रही थी। तो मैंने सोचा कि ऐसे बहुत से लोग होंगे जिनको इस तरह की जानकारी चाहिए होगी इन शूज़ों के बारे में, और वो जानकारी कहीं भी यूट्यूब में उपलब्ध नहीं है। मतलब एक दो हैं, लेकिन उनकी जानकारी उतनी सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगी जितनी मुझे लगनी चाहिए थी। तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बना के आप सभी लोगों के लिए इन शूज़ के बारे में बता दूं। तो दोस्तों, ये weinbrenner कंपनी के एक आउटडोर शूज़ हैं, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। इनका ये कुछ टैग इनके साथ मिलता है, और ये शूज़ का नंबर कितने के हैं और कौन इनको इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करता है, तो ये देख लीजिए कि ये weinbrenner जो शूज़ हैं ये bata इंडिया लिमिटेड की तरफ से आते हैं। मतलब कि आप इनकी ऑनलाइन शॉप में भी जाएंगे तो आपको ये शूज़ बड़े ही आसानी से मिल जाएंगे, उनकी वेबसाइट में लिस्टेड है, और इनकी शॉप में भी जाएंगे तो भी आपको ये शूज़ मिल जाएंगे। ये एक परफेक्ट आउटडोर शूज़ हैं, क्योंकि ये बोल के बेचते हैं कि ये जो शूज़ इन्होंने दिए हैं ये एक परफेक्ट आउटडोर शूज़ हैं। आप इसको आउटडोर में कहीं भी ट्रैकिंग में, हाइकिंग में यूज़ कर सकते हैं। तो आइए अब हम देख लेते हैं एक बार ये शूज़ किस तरह के दिखते हैं। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हैं मेरे सामने ये एक ऑलिव कलर का शूज़ है। इसमें एक नेवी ब्लू भी आता है और शायद ब्लैक भी आता है, मुझे अच्छे से आइडिया नहीं है, लेकिन ये दो कलर तो आते हैं, एक ऑलिव ग्रीन और एक नेवी ब्लू कलर तो आते हैं। तो मैंने एक ऑलिव ग्रीन कलर ऑर्डर किया क्योंकि मुझे ये ग्रीन कलर अच्छा लगता है, और दूसरी बात कि मेरे पास वैसे भी नेवी ब्लू कलर के बहुत शूज़ हैं, तो मेरे पास ये वाले शूज़ नहीं थे इस कलर के, तो मैंने नॉर्मली परचेस कर लिया। तो जो ये शूज़ जब मेरे हाथ में आए तो सबसे अच्छी बात मुझे इसकी लगी कि इसकी बिल्ड क्वालिटी, ये जो शूज़ है इनकी बिल्ड क्वालिटी वाकई में काबिल तारीफ़ है। मतलब जितना आप पे कर रहे हैं उसके हिसाब से अब क्वालिटी यहाँ मिल रही है। एक्चुअली इस शूज़ के लिए मैंने लगभग 1300 के आसपास, 1360-50 रुपए के आसपास मैंने इसको परचेज़ किया है। कुछ ऑफ़र था उसमें, कुछ परसेंट मुझे ऑफ मिल गया था। वैसे ओरिजिनल प्राइस का 1699 है। तो ये शूज़ मुझे 1300 के आसपास के पड़ गए हैं। तो उस हिसाब से मुझे ये शूज़ काफ़ी अच्छे लगे। इसमें कुछ खासियत है जिनके बारे में आपको बताना चाहूँगा। सबसे बड़ी खासियत जो है, जो हम शूज़ में देखते हैं आउटडोर हाइकिंग ट्रैकिंग के लिए, वो होती है उसकी सोल। सोल जो होती है वो एक्चुअल में शूज़ की सोल होती है, आत्मा होती है। क्योंकि जब आप चलते हैं किसी भी एक माउंटेन एरिया में या एक हिली ट्रैकी एरिया में, तो वहाँ पे बहुत संभावना होती है कि रास्ते आपको प्लेन नहीं मिलेंगे, वो उबड़ खाबड़ पत्थर वत्थर वहाँ रहेंगे। तो वहाँ पे आपको ग्रिप काफ़ी अच्छी चाहिए होती है शूज़ में, जो भी आप पहन के जाते हैं, क्योंकि अगर ग्रिप अच्छी नहीं होगी तो बहुत चांसेस है कि आपका पैर स्लिप हो जाएगा, आपको कुछ इंजरी हो जाएगी या कुछ भी हो सकता है, मतलब फिर तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये समझ लीजिए कि ग्रिप बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है अगर आप कहीं ट्रैकिंग हाइकिंग में जाते हैं। तो इस शूज़ की मुझे एक ग्रिप एक्चुअली मुझे बहुत अच्छी लगी। आप देख सकते हैं, जैसे कि ये देखिए, मैं पकड़ के अगर दिखाऊं आपको हाथ से तो ये देखिए इतने ग्रूव, कितने इसके गहरे ग्रूव है। मतलब ऐसा नहीं है कि ये दिख रहे हैं ऐसे, लेकिन काफ़ी गहरे ग्रूव है। ये देखिए, मैं अंगूठा इनके बीच में डाल रहा हूँ, ये देखिए, तो लगभग मेरे अंगूठे के बराबर की ग्रिप है इसमें। और सामने से भी काफ़ी अच्छी ग्रिप है, और जैसे कि यहाँ से देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छी ग्रिप है। तो इसकी ग्रिप तो अच्छी है, साथ में जो इसके जो ये जो सोल की जो विड्थ है, चौड़ाई है, काफ़ी अच्छी है। जितनी ये दिख रही है एक्चुअली में शूज़ के अंदर ये इतनी ग्रिप है, मतलब इतनी डेप्थ है उसकी, इतनी मोटाई उसकी एक्चुअली है। जैसे कि मैंने एक पुराना शूज़, एक आप देखेंगे अगर मेरे चैनल पे एक शूज़ का वीडियो डला हुआ है, जो कि शायद मैंने याद नहीं आ रहा मुझे कंपनी का नाम क्या है, आप देख लीजिएगा, एक ही शूज़ का है वहाँ रिव्यू डला हुआ है, तो आप वहाँ देखेंगे तो आपको वहाँ मिल जाएगा। वो उसके शूज़ भी ऐसा ही कुछ था, उसका उसकी सोल भी कुछ इसी टाइप से ऐसी मैन्युफैक्चर थी, लेकिन उसकी जो विड्थ थी, जो मोटाई थी, वो बहुत ही कम थी। मतलब उसके कारण अगर आप चलते तो आपको पैरों में बहुत पेन वगैरह होता, लेकिन इसके केस में ऐसा नहीं है। ये weinbrenner कंपनी के शूज़ हैं। ये weinbrenner कंपनी जो है एक्चुअली में एक अमेरिकन कंपनी है, जो कि bata इंडिया जो है हमारी, वो कंपनी इनको बनाती है और यहाँ सेल करती है इस नाम से। तो आप ये देख लें कि इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। आप स्टिचेस वगैरह भी देख सकते हैं, कितने अच्छे स्टिचेस लगे हैं। और इसमें एक चीज़ और है कि जो आप ये मटेरियल देख रहे हैं इसका, जो जिससे ये बना हुआ है, तो पहली बात तो इसमें एक ये ग्रीन कलर का ये जो मटेरियल लगा, एक ये है और एक ये ब्लैक कलर का मटेरियल है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने बनाते समय इस चीज़ का ध्यान रखा है कि हमारे जो सामने का टो एरिया होता है, ये वाला जो एरिया होता है, ये अक्सर जो पत्थर वगैरह होते हैं उस पर जाके टकराने का बहुत वो रहता है कि ये टकरा के वहाँ से डैमेज हो सकता है या आपको चोट लग सकती है। तो जो इनकी ये जो सामने का टो का जो एरिया है, जो इसका मटेरियल यूज़ किया गया है, ये इस मटेरियल से थोड़ा रफ एंड टफ है। मतलब कि अगर कभी इसमें आपको ठोकर लगती है या कहीं ओकेशनली लगती है, क्योंकि ये सामने का एरिया हम पत्थर वगैरह टकराएंगे ही जब इसको पहन के चलेंगे तो ये उसको बियर कर लेगा काफ़ी अच्छी तरीके से। ये बहुत हार्ड इसका, ये सामने का जो ये मटेरियल है काफ़ी हार्ड है। और जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी जो ये लेस है, जो ये लेस मटेरियल यूज़ किया गया है, ये भी काफ़ी अच्छा मटेरियल है। ऐसा नहीं है कि आप इसको बोल दें बहुत ही ऐसे मीडियोकर टाइप का मटेरियल नहीं, काफ़ी अच्छा मटेरियल है। और जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने इसके अंदर से पेपर भी नहीं निकाले हैं अभी तक। तो ये जो शूज़ मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और एक चीज़ और इसमें मैं बताना चाहूँगा कि ये weinbrenner के जो शूज़ आते हैं, ये अपने शूज़ के साथ ये कुछ ऐसा स्टिकर वगैरह भी देते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं ऑर्थोलाइट कंपनी का, ये ऑर्थोलाइट कंफर्टेबल फोम इंसोल, ये कोई कंपनी है जो सोल बनाती है शूज़ के लिए। तो ये जो ऑर्थोलाइट की सोल है, तो ये इसके साथ में शूज़ में लगी हुई आती है। ये काफ़ी अच्छी बात है। आप इसकी डिटेल जानने के लिए इनकी वेबसाइट में जाके देख सकते हैं ortholite.com पे। लेकिन मैं आपको इस सोल को निकाल के दिखाऊंगा कि एक्चुअली में ये सोल है कैसी। तो जैसे कि देख रहे हैं, यही दोनों इसमें लगी हुई है, यही सोल लगी हुई है। तो मैं इस शूज़ का निकाल के आपको दिखा देता हूँ कैसा है इसका। तो ये देखिए, तो ये है ऑर्थोलाइट की सोल जो कि इसके अंदर लगा के दिए हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इसका जो मटेरियल है, ये कुछ I don't know ये कैसा मटेरियल है, लेकिन जो भी है आपके फीट को काफ़ी कंफर्टेबल देने वाला है। ये डबल लेयर में आता है, जैसे कि देख रहे हैं, एक रेड है और एक ये दूसरी वाइट और ब्लू टाइप की लेयर है। तो ये काफ़ी अच्छा है, इनका ये इनिशिएटिव है कि ये एक्चुअली में सोच रहे हैं कि आपके पैरों में दिक्कत ना हो, तो उसके लिए अच्छी एक सोल दे रहे हैं। अब मैं इसके अंदर की अगर आपको बात बताऊं तो ये देखिए, अंदर की क्वालिटी देखिए, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। ये देखिए कुछ इस तरह से दी जाती है। अंदर भी स्टिचेस वगैरह लगे हुए हैं काफ़ी अच्छे, और अंदर ये एकदम हार्ड है, मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ खोखला हो या दब रहा हो, नहीं, बिल्कुल एकदम हार्ड है। और जैसा कि अगर मैं आपको यहाँ भी दिखाऊँ तो इसमें लिखा हुआ है कि ये एक्चुअली में मेड इन india. ये 10 नंबर शूज़ है, 10 नंबर है। तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे ये शूज़। मैं आपको 100% रिकमेंड करना चाहूँगा कि इसको अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। वाकई में ये अच्छे शूज़ हैं और ये लाइट वेट भी हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप बोलें कि यार इतने भारी भरकम दिख रहे हैं तो ये भारी नहीं, ये बहुत हल्का शूज़, एकदम हवा हवाई ऐसे मैं बोलूँगा इसको। इसी रेंज में और भी शूज़ आते हैं तो उनकी जो सोल जो होती है उसका वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो इसका सोल भी इतनी मोटी लगी है, लेकिन उसके बाद भी इसमें वेट नहीं है। तो मैं बोलूँगा इनने बहुत अच्छा काम किया है इस चीज़ के बारे में। तो मैं अगर आपको बोलूँ कि ट्रैकिंग हाइकिंग के लिए kedarnath जा रहे हैं या कहीं भी आप हाइकिंग पे जा रहे हैं तो ये शूज़ आप ले सकते हैं, ये कोई इशू नहीं होगा आपको इस शूज़ के बारे में। बहुत अच्छे शूज़ हैं और मुझे लगता है कि आपको 1399 में 1350 के आसपास अगर ये शूज़ मिल रहे हैं तो आप नो डाउट इसके लिए जा सकते हैं। कई लोग देखते हैं कि डिकैथलॉन वगैरह के भी शूज़ अवेलेबल हैं जो 999 में है, लेकिन उनमें एक समस्या ये है कि अगर आप वो शूज़ लेते हैं तो कुछ समय के बाद सर उनमें जो इनकी सोल होती है ना, सोल ये चटक जाती है। मेरे कई फ्रेंडों ने मुझे बताया है कि डिकैथलॉन के जो 999 वाले शूज़ हैं उनमें ये समस्या आती है। तो इसलिए मैंने, क्योंकि मेरे को लॉन्ग टर्म के लिए इसको यूज़ करना, तो मैंने ये शूज़ परचेज़ किए हैं और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप भी ये शूज़ परचेज़ कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और भी कोई डिटेल अगर जानना चाहते हैं आप इस शूज़ के बारे में तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। इसको किसी को आपको लगता है कि ये वीडियो काम की है, किसी को रिकमेंड करना चाहते हैं तो आप उसको रिकमेंड भी कर सकते हैं उसको। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। और मैं इसी सिलसिले में, इसी श्रृंखला में मैं और भी वीडियो लाता रहूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.